शुरू करते दोस्तों हमारी आज की काफ़ी एक्साइटिंग न्यूज़ सीरीज़। आज की सीरीज़ में आप देखेंगे कि 100 साल तक टिकने वाले स्टील ब्रिजेस भारत बना रहा है भारत की पहली बुलेट Train Project के लिए। इसके क्या फीचर्स है मैं आपको बताऊँगा। DRDO अब 110 किलो न्यूटन के इंजन एक्सप्लोर कर रहा है हमारे सिक्स्थ जनरेशन फाइटर जेट के लिए, जो कि 2040 में बनाए जाएँगे। BHEL अब पार्टनर ढूंढ रहा है अपने मेन Battle tank के लिए, अर्जुन टैंक के लिए। क्यों भारत ने अमेरिका का M Q nine B Predator drone खरीदा चार बिलियन डॉलर देकर? हमारे पास तपस था। सो इसके ऊपर नेवी ने खुलकर अब यहाँ पर काफ़ी कुछ खुलासा किया है, जो कि हम आपको इस वीडियो में बताएँगे। काफ़ी शॉकिंग है ये। भारत ने एक बहुत बड़ा अकॉम्प्लिशमेंट कर लिया है। पिनाका का एक एक्सटेंडेड रेंज वर्जन हमने तैयार कर लिया है। ये वही Missile सिस्टम है जो हमने रिसेंटली आर्मेनिया को बेची थी और अब तो इसका भी बाप तैयार हो चुका है। और फाइनली जानेंगे कि कैसे Vande Bharat की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आई है। यहाँ पर धड़ाधड़ भारत की फैक्ट्री से Vande Bharat तो निकलेंगी, साथ ही में Hydrogen train से जुड़ी भी अब काफ़ी बड़ी एक्साइटिंग खबर आई है। सो काफ़ी इंटरेस्टिंग आज की सीरीज होगी, इसलिए प्लीज़ आप एंड तक देखिएगा। साथ ही में अगर आप चैनल पर नए हैं प्लीज़ हमको सब्सक्राइब करना भी मत भूलना, क्योंकि अब तक ऐसी अमेजिंग खबरें हम हर दिन लेकर आते हैं। सो, पहली खबर आ रही है भारत की फर्स्ट बुलेट Train Project से। यहाँ पर फिफ्थ स्टील ब्रिज का कंस्ट्रक्शन का काम भी पूरी तरह से ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है। ये हाई स्पीड केपेबल ब्रिज है। इसके फीचर की बात करें तो सारा कुछ भारत ने ही डिजाइन किया है और इसको इनसाइड बनाया गया है, बस यहाँ पर साइट में लाकर इंस्टॉल किया जा रहा है। सबसे एक्साइटिंग पार्ट तो ये है कि ये पूरा जो ढांचा है 100 साल तक का इसका लाइफ स्पैन है, 100 साल तक कुछ भी नहीं होगा अगर अच्छे से मेंटेन किया जाए तो। सो वाकई में ये एक डेफिनेटली इंजीनियरिंग मार्वल है। यहाँ पर जापानीज एक्सपर्ट्स की भी काफ़ी कुछ राय दी है इस पूरे कंस्ट्रक्शन के लिए, लेकिन अभी भी यहाँ पर बुलेट Train सेट्स के लिए फिर भी कंट्रोवर्सी बनी हुई है। वैसे तो भारतीय कंपनी को कहा है कि आप 250 टू 270 किलोमीटर पर आवर की बुलेट Train डिज़ाइन करके दीजिए, लेकिन इतने कम टाइम स्पैन में एक हाई स्पीड Train वो भी स्क्रैच से बनाना भारत के लिए वाकई में काफ़ी चैलेंजिंग होगा और देखने लायक होगा कि भारत कैसे इस सिचुएशन को डील करता है। हमारी अगली खबर DRDO की तरफ से आ रही है। यहाँ पर अब चीफ एडवोकेट ने कहा कि हम 110 किलो न्यूटन का इंजन अब ढूंढ रहे हैं और मोस्ट प्रोबेबली ये जीई का जो 80% टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हमको कर रहे हैं ना, इसी को हम एम का प्रोग्राम में यूज़ करेंगे फिफ्थ जनरेशन में भी और आगे चलकर sixth generation super stealthy fighter jet programme में भी। ये वो फाइटर जेट है जहाँ पर हम लेज़र वेपन्स फिट करेंगे, Missile लगाने की तो ज़रूरत ही नहीं है। हमारी अगली खबर भारत के प्रेडेटर ड्रोन की तरफ से आ रही है। आपको पता होगा कि हमारे पास हमारा खुद का एक प्रेडेटर ड्रोन भी है जिसका नाम है तपस। DRDO ने इसको बनाया था, यूएवी ये है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नेवी ने जब इसकी जांच पड़ताल अच्छे से टेस्टिंग की, ये तो फेल हो गया। इसी रीज़न के चलते आज के समय में हम 31 M Q nine B Predator drones America से खरीद रहे हैं। चार बिलियन डॉलर की डील ये पूरी है।
अगर भारत के पास ये ऐसा केपेबल ड्रोन होता, हमारे चार बिलियन डॉलर बच जाते और ये भारत में ही सर्कुलेट होता है। सो जब नेवी के ऑफिशियल्स को पूछा गया कि हमारे पास तो ऑलरेडी कॉस्ट इफेक्टिव और इंडिजिनस ऑल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म मौजूद था, तो आपने क्यों अमेरिका के इस एम क्यू नाइन बी काफ़ी ज़्यादा महंगे ड्रोन को खरीदने का निर्णय लिया? यहाँ पर फिर उन्होंने कहा कि तपस तो है काफ़ी अच्छा, भारत ने इसको डिज़ाइन डेवलप किया है, लेकिन परफॉर्मेंस में ये नीचे गिर जाता है। मैरिटाइम सर्विलियंस रिक्वायरमेंट्स ये हमारी पूरी कर ही नहीं पाता है। तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका का ये जो ड्रोन है ना, ये तो काफ़ी लंबे टाइम तक आसमान में रहता है और ये हमारे लिए काफ़ी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है। मैरीटाइम सिक्योरिटी, हमारे पास इतनी बड़ी कोस्ट लाइन है, इसकी पूरी रक्षा करने के लिए एक रियल टाइम इंटेलिजेंस चाहिए और वो तपस नहीं दे पा रहा था। और फाइनली अमेरिका की ये टेक्नोलॉजी हमको दे रही है। So despite all cost effectiveness हमको अनफॉर्चुनेटली भारत के इस वेपन को निकालना पड़ा और अमेरिका के एम क्यू नाइन बी को प्रोक्योर करना पड़ा। थर्टी वन में से पंद्रह तो इंडियन नेवी को दिए गए हैं और बचे हुए आठ आठ आर्मी और इंडियन एयरफोर्स में बांट दिए गए हैं। हमारी अगली खबर बी एच एल की तरफ से आ रही है। अब जंग के मैदान में हमारे टैंक जब डिस्ट्रॉय हो जाते हैं या फिर इनफैक्ट कुछ खराबी आ जाती है, तो इनको पुल अप करने के लिए हमको चाहिए एक मेन विंच, और इसी में काम आता है भारत का Arjun A R R V fifty T. ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, काफ़ी केपेबल है। आर्मर रिकवरी रिपेयर व्हीकल इसको कहा जाता है। पूरी तरह से आर्मर से ये लेस है। 50 टन की सिंगल लाइन पुल कैपेसिटी के साथ ये आता है और अब तो इसका भारत नेक्स्ट जनरेशन बनाने जा रहा है। तो बी एच ई एल पार्टनर ढूंढ रही है डिजाइन और डेवलप के लिए। हमारी अगली खबर DRDO की तरफ से आ रही है। पिनाका तो बहुत ही बड़ा धमाकेदार मिसाइल सिस्टम साबित हुआ है। आर्मेनिया ने इसको रिसेंटली बहुत ज़्यादा पसंद किया था और इनको प्रोक्योर भी किया था, लेकिन आपको जानकर अब खुशी होगी, अगले साल इसका भी एक धमाकेदार वेरिएंट आने जा रहा है। करंटली जो वेरिएंट है 60 टू 90 किलोमीटर्स की रेंज है, लेकिन अब हमने इसके नेक्स्ट जनरेशन वेरिएंट को 120 किलोमीटर की रेंज दे दी है और मिड 2025 से इसका फैब्रिकेशन, मैन्युफैक्चरिंग, प्रोडक्शन सब कुछ स्टार्ट हो जाएगा और हमारी आर्मी में इसको जल्द से जल्द डिप्लॉय कर दिया जाएगा। लेकिन यही नहीं ख़त्म हुआ है ये, आगे चलकर तो DRDO का ये भी प्लान है कि हम 300-400 किलोमीटर रेंज वाले पिनाका रॉकेट सिस्टम को भी लैस करेंगे और इंडियन आर्मी को अनबीटेबल बना देंगे। हालांकि इसमें अभी भी रिसर्च चल रही है क्योंकि हमें चाहिए काफ़ी दमदार प्रपल्शन सिस्टम जो कि भारत अभी डिज़ाइन कर रहा है। अर्ली स्टेजेस में भी है अभी फ़िलहाल ये पूरा प्रोजेक्ट, तो इसको टाइम लगेगा, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली आने वाले पाँच साल के भीतर भारत के पास होगा सबसे ज़्यादा धमाकेदार दमदार 300-400 किलोमीटर रेंज वाला पिनाका रॉकेट सिस्टम।
और ये सिस्टम धड़ाधड़ फायर करते हैं। बहुत ही क्रिटिकल टूल है इन न्यूट्रलाइजिंग एनिमी इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरे एनिमी के ढांचे को ये डिस्ट्रॉय करके रख देते हैं। और फाइनली हमारी आखिरी खबर आ रही है भारत की काफ़ी अमेजिंग Vande Bharat sleeper train की तरफ से। फाइनली नवंबर 15 को इसकी टेस्टिंग स्टार्ट होने जा रही है। आपको बता दें कि ये काफ़ी वर्ल्ड क्लास फीचर से लैस 160 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड है। नवंबर 15 से इसकी टेस्टिंग शुरू होने के बाद बताया जा रहा है कि एक महीने तक चलेगी। जनवरी 15 को पूरी टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी और सर्टिफिकेशन दे दिया जाएगा। एक बार सर्टिफिकेशन बस मिल जाए, इसको फिर पैसेंजर्स के लिए खोल दिया जाएगा। BEML इस तरह की कुल 10 ट्रेन्स को बनाएंगी 16 कोचेस की। ICF को भी ऑर्डर मिला है कि आप तो 50 ट्रेन बनाओ, वो भी 24 कोचेस की चेन्नई में। टेंडर फ्लोट कर दिए गए हैं प्रोपल्शन सिस्टम के लिए। 24 मंथ का टेंडर टाइमलाइन भी फ्लोट कर दिया गया है, लेकिन 18 मंथ्स के भीतर ये पूरा प्रोड्यूस करके देना है। सो वाकई में काफ़ी एग्रेसिव टारगेट है। अपार्ट फ्रॉम दैट, भारत की पहली Hydrogen fuel cell वाली ट्रेन पर भी तेज़ी से काम चल रहा है। यहाँ पर ICF ने बताया कि सदर्न रेलवेज काफ़ी तेज़ी से इस पर काम कर रही है। अगले चार महीने में आपको भारत की पहली Hydrogen train देखने मिलेगी और फिर उसके अगले छः महीने बाद दूसरी हाइड्रोजन पावर ट्रेन को भी रोल आउट कर दिया जाएगा। सो वाकई में काफ़ी एम्बिशियस टारगेट है। तेज़ी से क्रांति हुई है भारत की रेलवे टेक्नोलॉजी में, पहले वंदे भारत से, फिर sleeper version, metro, hydrogen train और अब तो भारत अपना खुद का एक proper high speed bullet train भी खुद स्क्रैच से मैन्युफैक्चर कर रहा है। सो वाकई में काबिल तारीफ है। सो I hope कि आपको आज की हमारी ये न्यूज़ सीरीज पसंद आई हो और अगर हाँ तो प्लीज़ हमको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही में वो एक लाइक बटन को भी प्रेस करना मत भूलिएगा।